ये देखिए, क्या कोई इस केक को देखकर कोई कह सकता है कि हमने इसे बिना किसी अवन के कढ़ाई में बनाया है? है ना एकदम कमाल की बात। इस चॉकलेट केक को बनाने के लिए ना तो आपको अवन की ज़रूरत पड़ेगी और ये इतना सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनता है, वो भी बिना अंडा के। बिना इलेक्ट्रिक बीटर, बिना व्हिप क्रीम के केक बना के हम रेडी करेंगे और यकीन मानिए इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। एक बार आपने इस केक को बना लिया तो आप इसके फ़ैन हो जाएँगे और बार बार ये चॉकलेट केक घर पे बहुत आसान तरीके से बना लेंगे। रेसिपी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।
तो चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
केक बनाने के लिए हम यहाँ पे एक बड़े से मोल्ड का इस्तेमाल कर रहे हैं जो कि स्क्वायर शेप में है। आप किसी भी शेप का ये मोल्ड ले सकते हैं। इसको सबसे पहले हम ग्रीस कर देंगे ऑयल से। ऑयल या बटर से इसे अच्छे से ग्रीस कर दें ताकि हम इस पर बटर पेपर सेट कर सकें। फिर हम इस पर बटर पेपर लगा देते हैं जो कि मैंने स्क्वायर शेप का कट करके रखा है। आप जिस भी शेप का ये केक बना रहे हैं उसके शेप का बटर पेपर कट कर लें और इसे अच्छे से सेट कर दें बेस में। आप चाहें तो ये केक किसी भी स्टील के फ्लैट टिफ़िन में भी बना सकते हैं, बस वो फ्लैट होना चाहिए और इस तरह से गहरा और थोड़ा बड़ा होना चाहिए। अब हम इसे साइड रख देते हैं। ये जो मोल्ड है हमारा रेडी हो गया है। कढ़ाई को हम यहाँ पे प्रीहीट कर लेते हैं। तो एक बड़ी सी कढ़ाई का इस्तेमाल करेंगे जो कि थोड़ी हैवी होनी चाहिए। इसके अंदर हम एक स्टैंड रख देते हैं और इसका ढक्कन बंद करके इसे 10 मिनट के लिए हाई फ्लेम पर प्रीहीट हो जाने देंगे। अब हम रेडी कर लेते हैं केक का बैटर। केक का बैटर बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बड़ा सा बर्तन ले लेंगे और इसमें डाल देते हैं दो कप दूध। दूध यहाँ पे आपको हल्का सा गुनगुना इस्तेमाल करना है। तो हमने हल्का यहाँ पे गुनगुना दूध इस्तेमाल किया है और दो कप दूध ऐड कर दिया है। इसी के साथ इसमें डाल देते हैं आधा कप टोटल यहाँ पे तेल। रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल कर लें बिना किसी फ्लेवर का। इसी के साथ एक छोटा चम्मच वनीला एसेंस डाल देंगे और एक बड़ा चम्मच इसमें डाल देंगे विनेगर। विनेगर एकदम सिंपल वाला डालेंगे बिना किसी फ्लेवर का, जो वाइट प्लेन विनेगर आता है वो इस्तेमाल करें। तो सारी वेट चीज़ें डालने के बाद इसे अच्छे से हम मिक्स कर देते हैं। विस्कर से ये अच्छे से मिक्स हो जाता है। आप चाहें तो स्पून से इसको मिक्स कर लें। तो इसे लगातार हम एक दो मिनट के लिए मिला देंगे इस तरह से। और जैसे ही ये मिक्स हो जाएगा फिर हम इसमें डाल देंगे पिसी हुई चीनी आधा कप। मैं यहाँ पे आधा कप शुगर का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो अपने टेस्ट के हिसाब से भी डाल सकते हैं। एक चौथाई कप हम इसमें डाल देंगे मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर डालना कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन मिल्क पाउडर की वजह से केक में टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप चाहें तो मिल्क पाउडर की जगह पे एक चौथाई कप कंडेंस मिल्क भी डाल सकते हैं। तो सारी चीज़ें हमने आपस में मिक्स कर दी हैं। हमने शुगर डाली थी इसमें, मिल्क पाउडर डाला था, वो भी अच्छे से मिला दिया है इसमें। अब हम इसके ऊपर रख देंगे छलनी। तो इस बर्तन पर एक छलनी रखें और इसमें हम डाल देते हैं मैदा। दो कप हम इसमें मैदा डाल रहे हैं क्योंकि केक हम ज़्यादा बना रहे हैं। अगर आप केक कम बनाना चाहते हैं तो सारी चीज़ों की जो क्वांटिटी है वो आधी कर दें। इसी के साथ इसमें डाल देंगे आधा कप कोको पाउडर और साथ ही में इसमें डाल देते हैं दो छोटे चम्मच बेकिंग पाउडर भी। ये जो हमने कोको पाउडर डाला है इसमें कोई भी मिठास नहीं है, ये अनस्वीटेंड कोको पाउडर है। एक छोटा चम्मच हम इसमें डाल देंगे बेकिंग सोडा। हम इसमें अंडा का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं कर रहे हैं, इसलिए हम इसमें बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा दोनों का ही इस्तेमाल कर रहे हैं। सारी चीज़ें डालने के बाद हम इसे छान देते हैं।
छानना इन सब चीज़ों को बहुत ज़रूरी है, इसलिए छलनी से इसे छान ज़रूर लें। अब हम इसको मिक्स कर देते हैं अच्छे से और इसे हम तब तक मिलाएँगे जब तक ये पूरी तरह से स्मूथ नहीं हो जाता। हमने इसमें दूध पहले ही डाल दिया है तो बाद में हमें दूध की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ने वाली है। तो इसे हम लगातार एक ही डायरेक्शन में मिक्स करते रहेंगे ताकि ये स्मूथ हो जाए। तो इस तरह से कंटिन्यूसली मिक्स करते रहेंगे तो ये स्मूथ भी हो जाएगा और इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो भी परफेक्ट हो जाएगी। कट एंड फोल्ड मेथड से भी आप इसे मिक्स कर सकते हैं इस तरह से, ये जल्दी स्मूथ हो जाएगा। ये देखिए, बैटर हमारा पूरी तरह से स्मूथ हो गया है, बिल्कुल परफेक्ट इसकी कंसिस्टेंसी आ गई है। अब इसे सीधा हम डाल देते हैं केक मोल्ड में, जो हमने पहले से तैयार करके रखा हुआ है। तो इस मोल्ड में हम सारा ये जो बैटर है वो पोर कर देते हैं। बैटर को पोर करने के बाद इसे हम थोड़ा थोड़ा टैप कर देंगे ताकि ये जो केक का है बैटर है वो लेवल हो जाए। तो इस तरह से हल्का सा इसे टैप कर दें और सीधा इसे बेक करने के लिए ले चलेंगे। और कढ़ाई भी हमारी अच्छे से गर्म हो गई है, प्रीहीट हो गई है अच्छे से। स्टैंड के ऊपर इस मोल्ड को रख देंगे। सावधानी से रखिए क्योंकि कढ़ाई बहुत गर्म है इस टाइम पे। ढक्कन को अच्छे से हम बंद कर देंगे। और यहाँ पे आप टाइम को नोट कर लें, इसे हमें बेक करना है 40 से 45 मिनट के लिए लो मीडियम फ्लेम पर। ध्यान रखें प्रीहीटेड कढ़ाई में आपको इसे 40 से 45 मिनट के लिए लो मीडियम फ्लेम पर ही बेक करना है। बीच बीच में आप इसे बिल्कुल भी ना खोलें और आप देख सकते हैं 45 मिनट बाद केक हमारा अच्छे से बेक हुआ दिख रहा है। इसे हम बाहर निकाल कर ठंडा होने के बाद इसको किनारों से इस तरह से अलग कर देंगे ताकि हम इसे बाहर निकाल सकें। केक के अच्छे से ठंडा होने के बाद ही इसे हम अनमोल्ड करेंगे। तो इसको किनारों से हमने अलग कर दिया है, अब हम इसे बाहर निकाल देते हैं। केक बहुत ही आसानी से बाहर आ जाता है। ये देखिए हमारा ये जो केक है आसानी से बाहर आ गया है।